जय हिंद, आप देख रहे हैं बाहू एक्सप्रेस और मैं हूं आपके साथ राजेंद्र रैना। एक बड़ी खबर, बड़ी अपडेट जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनावों को लेकर आ रही है, जिस प्रकार केंद्रीय गृह मंत्री AmitShah ने एक बैठक के बाद जो प्रेस वार्ता के दौरान जानकारी देते हुए बताया कि जो इस समय प्रस्तावित रिपोर्ट डिलिमिटेशन कमीशन की जम्मू कश्मीर के अंदर पेश की गई है, जिसके आने वाले छह से आठ माह के अंदर, यानी कि इस वर्ष के अंत में विधानसभा के चुनाव हो सकते हैं। जम्मू कश्मीर के अंदर चुनी हुई सरकार जनता को मिल सकती है, बड़ी राहत जम्मू कश्मीर की जनता को मिल सकती है, लेकिन आने वाले दिनों में पॉलिटिकल पार्टियों के लिए सिरदर्दी लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि जम्मू कश्मीर के अंदर सियासी घमासान इस समय युद्ध स्तर पर उठा पटक पर है और लगातार जो महबूबा मुफ्ती, जो हमारी रियासत की पूर्व मुख्यमंत्री थी, जैसे ही उन्होंने राजौरी पुंछ का आज से दो दिन पहले दो दिवसीय दौरा किया, दो दिवसीय दौरे के दौरान राजौरी में पत्रकार वार्ता के दौरान महबूबा मुफ्ती ने इशारों ही इशारों में GUPKAR अलायंस यानी कि GUPKAR डिक्लेरेशन की ओर संकेत दे दिए और उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी को अगर परास्त करना है तो आपने GUPKAR की नीतियों को अपनाना होगा, यानी कि भाजपा के विरोध में वोट के लिए महबूबा मुफ्ती कहीं ना कहीं विधानसभा चुनावों से पहले ही डरी हुई, सहमी हुई नजर आई, क्योंकि डर सामने है। पीडीपी एक एक कर पीडीपी के जितने भी जो सिपह सलार थे, जितने भी जो दिग्गज नेता थे, वह महबूबा को छोड़कर अन्य अन्य राजनीतिक दलों में जा चुके हैं और महबूबा की ये बौखलाहट, महबूबा की ये डर इलेक्शन से पहले ही अभी विधानसभा के चुनाव का बिगुल बजना अभी बाकी है, विधानसभा की चुनावों की तारीखें तय होना बाकी है, लेकिन उससे पहले ही GUPKAR के संकेत महबूबा द्वारा दिए गए हैं, यानी कि साफ संकेत हैं कि विधानसभा चुनावों के अंदर महबूबा के लिए <clears throat> कुछ भी जो अच्छा होने वाला नहीं है। वहीं जम्मू के अंदर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो भाजपा के जो केंद्रीय, जो पीएमओ के मंत्रालय के अंदर केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह के घर के सामने पीएचई डेली वेजर्स का जो केंद्रीय गृह मंत्री AmitShah के घर का घेराव करने के लिए जा रहे डेली वेजर्स के ऊपर जमकर डंडे लाठियां बरसाई गई और इस समय डेली वेजर के निशानों पर डॉक्टर जितेंद्र सिंह है, क्योंकि लगातार डेली वेजर्स का ये कहना है कि अब उन्हें पता चला है कि उनके <clears throat> परमानेंट करने के लिए, स्थायी करने के लिए अगर कोई कड़ी उनको रुकावट बन रही है तो वह डॉक्टर जितेंद्र सिंह है। डेली वेजर लगातार बयान दे रहे हैं कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह का कहना है कि डेली वेजर्स बैकडोर एंट्री है, जिसके बाद डेली वेजर इस समय डेली वेजर के निशाने पे डॉक्टर जितेंद्र सिंह है और डॉक्टर जितेंद्र सिंह के आवास का घेराव करने जा रहे डेली वेजर्स के ऊपर जमकर डंडे बरसे। साठ हजार के करीब डेली वेजर इस समय सड़कों पर अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं और अपने आप को परमानेंट करने के लिए बीते कई वर्षों से मांग को उठा रहे हैं। क्या जम्मू के अंदर भारतीय जनता पार्टी के लिए ये अस्थायी वर्कर यानी कि साठ हजार परिवार सत्ता की दहलीज तक भारतीय जनता पार्टी के रथ को पहुंचाने के लिए कहीं ना कहीं इतना बड़ा रोड़ा बन सकते हैं कि भाजपा को सत्ता की दहलीज से दूर रख सकते हैं।
वहीं महबूबा मुफ्ती चुनावों से ठीक पहले घबरा चुकी है और GUPKAR के संकेत उन्होंने राजौरी के अंदर दिए। उन्होंने कहा कि GUPKAR की नीतियों को अपनाएं, GUPKAR को वोट दें अगर भाजपा को हराना है। यानी कि उन्होंने पीडीपी का नाम नहीं लिया कि आप अगर भाजपा को हराना होगा तो पीडीपी को वोट देना होगा। उन्होंने पीडीपी के बजाय GUPKAR का नाम लिया। यानी कि संकेत साफ, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए जम्मू कश्मीर के अंदर इस समय हालात ठीक नहीं है और तमाम राजनीतिक दलों के लिए इस समय सरदर्दी और बढ़ती जा रही है, क्योंकि केंद्रीय गृह मंत्री AmitShah के प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान संकेत दिए जा चुके हैं कि 6 से 8 माह के बाद, यानी कि इस वर्ष के अंत में विधानसभा के चुनाव होंगे और सत्ता की दहलीज और सत्ता का ताज किसके सर पर होगा, ये जनता तय करेगी। लेकिन फिलहाल जम्मू कश्मीर के अंदर किसी भी सियासी दल को इस समय पूर्ण बहुमत मिलता नजर नहीं आ रहा और सियासी उठापटक, सियासी दौड़ भाग दौड़ लगातार बढ़ती हुई जा रही है। लेकिन जनता कहीं ना कहीं इसके अंदर पिस रही है और जनता लगातार ये मांग कर रही है कि जम्मू कश्मीर के अंदर विधानसभा के जल्द चुनाव हो, विधानसभा के चुनावों के बाद जनता के पास चुनी हुई सरकार हो, ताकि जो लाठी डंडे इस समय यहाँ के डेली वेजर सड़कों पर खा रहे हैं, कहीं ना कहीं वो उस लाठी डंडों से, उस फटकार से जनता को न्याय मिले, उस फटकार से कहीं ना कहीं जो डेली वेजर्स हैं उनको निजात मिले। लेकिन देखना ये दिलचस्प होगा कि क्या जम्मू कश्मीर के ये जो डिलिमिटेशन की प्रस्तावित रिपोर्ट जो पेश की गई है, क्या इस रिपोर्ट के सार्वजनिक होने के बाद जम्मू कश्मीर के अंदर सड़कों पर किस प्रकार का जन सैलाब उतरेगा, किस प्रकार जनता यहाँ पर रोष प्रदर्शन करेगी, क्योंकि जैसे ही इस रिपोर्ट को फाइनल किया जाएगा, जिन विधानसभाओं को एमर्ज किया गया है, जिन विधानसभाओं के साथ और क्षेत्रों को काटकर जोड़ा गया है, उन लोगों को, उन नेताओं को, सियासी नेताओं को जिनके पांव तले जमीन खिसक चुकी है, वह नेता इस समय अपनी सियासी जमीन तलाशने के लिए लगातार सड़कों पर प्रदर्शन कर रहे हैं। और वहीं कांग्रेस ने भी सुंदरबनी से लेकर राजौरी तक लगातार रोष रैलियां निकाली। भाजपा के, माफ करना, कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे जीए मीर और कार्यकारी अध्यक्ष रमन भल्ला की अध्यक्षता में राजौरी से लेकर सुंदरबनी तक लगातार प्रस्तावित रिपोर्ट को खारिज किया गया। प्रस्तावित रिपोर्ट के खिलाफ जनता को एकजुट करके सड़कों पर उतरने के लिए तैयार किया गया और विधानसभा चुनावों का बिगुल कुछ ही समय के बाद बजने वाला है और कुछ ही देर के बाद जो सियासी नेता होंगे घर घर जाकर वोट मांगेंगे, उस समय जनता उनसे सवाल जरूर करेगी। फिलहाल आप देखते रहे Bahu express, video journalist Sachin Rana के साथ Bahu Express के लिए मैं राजेंद्र राणा।